आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel electronic lab में। आज हम लोग झारखंड शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद रांची झारखंड द्वारा कक्षा नाइन का विज्ञान विषय का जो मॉडल प्रश्न पत्र दिया गया है उसको हम लोग सॉल्व करेंगे और देखेंगे कि इस बार जो परीक्षा होगी उसमें किस तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे। इसमें समय दिया रहेगा चालीस प्रश्न का रहेगा और आपको डेढ़ घंटा का समय देगा। प्रत्येक प्रश्न आपका एक नंबर का है और कुल प्रश्नों की संख्या चालीस है और गलत उत्तर देने पर कोई अंक नहीं काटे जाएंगे। तो हम लोग सबसे पहले प्रश्नों की ओर चलते हैं देरी ना करते हुए। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। पहला क्वेश्चन हमारा है, निम्न में किन राशियों का एसआई मात्रक समान होता है? मतलब जो उसका मात्रक होता है जिसे वो मापा जाता है और वो एसआई मानी स्टैंडर्ड ऑफ ऑफ इंटरनेशनल, जो पूरे विश्व में एक समान माना जाता है जिस मात्रक को, जिसमें हमारा आता है मीटर, सेकेंड, केजी, ठीक है नहीं, ठीक है। तो इस प्रणाली में जो हमारा किन राशियों का जो मात्रक है समान है वो हमको चेक करना है। तो इसको मिटा देते हैं सबसे पहले और एक एक करके ऑप्शन से हम चेक करेंगे। इसमें इस तरह का प्रश्न रहेगा तो आपको ऑप्शन से चेक करना है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर एक में हमारा दिया है, क्या दिया है, चाल एवं वेग। तो चाल का मात्रक क्या होता है, हम जानते हैं मीटर प्रति सेकेंड होता है। वेग का इसका भी होता है मीटर प्रति सेकेंड। देख रहे हैं दोनों राशियां समान है, तो ऑप्शन नंबर ये सही उत्तर होगा। लेकिन हम नीचे वाले भी चेक कर लेते हैं, त्वरण और विस्थापन का। तो त्वरण का क्या होता है, मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर, और विस्थापन का खाली मीटर होता है। तो ये मेरा नहीं होगा B number. Option number C में चलते हैं, बल और संवेग। तो बल का क्या हो जाता है, के, बल के बारे में पढ़े होंगे तो जानते होंगे कि के जी मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर होता है, यानी एफ फोर्स बराबर क्या होता है, एम ए, मीटर गुना वॉल्यूम, एम ए मतलब मास गुना एक्सेलरेशन। तो मास ये हो गया और एक्सेलरेशन ये हो गया, ठीक है। और ऑप्शन दे रहा है संवेग, संवेग equal to P equal to क्या होता है, एम बी, तो हो जाएगा इसका के जी मीटर प्रति सेकेंड, ठीक है ना। यानी आ रहा है तो थोड़ा सा मिटा लेते हैं यहाँ पर, इसे हो जाएगा के जी मीटर प्रति सेकेंड, ये हमारा संवेग का हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ये मेरा सही आंसर है। आगे के प्रश्नों की ओर हम लोग चलेंगे। ऑप्शन प्रश्न नंबर मेरा टू दिया है, प्रश्न नंबर टू दिया, निश्चित दिशा में वस्तु द्वारा तय की गई दूरी क्या कहलाता है? तो हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि निश्चित दिशा में तय की गई दूरी यानी एक वस्तु मान लेते हैं यहाँ से कोई दूरी तय कर रहा है, यहाँ समय उमें नहीं दिखा, दूरी समय के साथ दूरी तय कर रही है ये नहीं पूछ रहा है, ठीक है ना। तो वरना मेरा वेग या चाल होता है, यहाँ पर ओनली दूरी पूछ रहा है निश्चित दिशा में। तो हम ज़्यादा निश्चित दिशा में जब दूरी तय करते हैं उसको हम लोग विस्थापन बोलते हैं। ये दिशा नहीं दिया होता यानी ऐसे टेढ़े मेढ़े रेखा में अगर या किसी दिशा में जा रहा है तो उसको हम लोग दूरी बोलते हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी मेरा सही आंसर हो जाएगा, विस्थापन। अगला क्वेश्चन हम लोग चलते हैं, वेग, क्वेश्चन नंबर तीन, वेग का एसआई मात्रक क्या है? ऊपर हम लोग पढ़ चुके हैं, क्या होता है, निश्चित दूरी में तय की गई दूरी को हम लोग वेग कहते हैं, ठीक है ना। तय की गई दूरी, समय के साथ तय की गई दूरी को वेग कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर देखिए इसका हो जाएगा मीटर प्रति सेकेंड, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है, स्वचालित वाहनों में एक यंत्र लगा होता है जो उनके द्वारा तय की गई दूरी को प्रदर्शित करता है, इस यंत्र को क्या कहता है? स्वचालित वाहन मतलब आपको गाड़ियों के बारे में बता रहा है। अगर आप गाड़ी को ड्राइव वगैरह किए होंगे, बाइक वगैरह, तो उसमें देखे होंगे कि इस तरह दो मीटर लगे होते हैं। एक में रहता है कि एक कांटा रहता है जो धीरे धीरे स्पीड को बताता है, ठीक है, जिसको हम लोग स्पीडोमीटर, जितना आप स्पीड जाएगा तो कांटा धीरे धीरे बढ़ता जाएगा, ठीक है ना, तो उसको स्पीडोमीटर बोलते हैं। देखिए ऑप्शन नंबर बी दिया, तो ये मेरा नहीं होगा, ठीक है ना, यानी स्पीड हमको नहीं चाहिए, हमको दूरी चेक करना। दूरी वाला आप लोग देखिएगा इस तरह का एक लगा हुआ यंत्र जिसमें नंबर लिखा होगा, नंबर धीरे धीरे जैसे जितना दूर जाएगा इंक्रीज करता जाएगा, तो उसी को हम लोग बोलते हैं ओडोमीटर। तो ऑप्शन नंबर ये सही आंसर हो जाएगा। और सी नंबर दिया थर्मामीटर, थर्मामीटर से हम लोग टेम्परेचर चेक कर सकते हैं। आप ये डॉक्टर के पास हमेशा आप देख सकते हैं कि थर्मामीटर उसके पास हमेशा रहता है, जिससे वो आदमी का कितना बुखार है वो चेक करता है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलेंगे। पाँच नंबर दिया है, यदि पिंड का द्रव्यमान दोगुना कर दिया जाए और उसका वेग आधा हो जाए तो पिंड का रैखिक संवेग क्या होगा? संवेग बराबर हम लोग जानते हैं P इक्वल टू क्या होता है, एम वी, यानी द्रव्यमान गुना क्या बोलते हैं वेग। ये दिया मेरा ओरिजिनल कंडीशन ये होता है, लेकिन यहाँ पर कंडीशन अप्लाइड किया है क्या, P को यही रहेगा लेकिन द्रव्यमान को क्या किया दो गुना था, टू एम लिख सकते हैं, ठीक है, और दिया वेग को हाफ कर देता, हाफ गुना भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए ये ऊपर नीचे कट जाएगा, P बराबर क्या होगा एम भी। देखिए जो मेरा ओरिजिनल एम भी था और जो बाद वाला वो एम भी बराबर है, यहाँ पर दो तीन कोई संख्या है नहीं, तो बराबर है तो वही हो जाएगा, वही रहेगा। ऑप्शन नंबर बी मेरा सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम लोग चलेंगे।
क्वेश्चन नंबर छः, यदि दो वस्तु ए और बी द्रव्यमान छः के जी और चौंतीस के जी है तो ए और बी का जड़त्व के बारे में इसमें पूछ रहा था। तो हम लोग जानते हैं ए के कितना द्रव्यमान दिया है, छः के जी, बी का दिया है हमारा चौंतीस के जी। तो हम लोग जड़त्व के बारे में जानते हैं कि जिसका द्रव्यमान जितना अधिक रहेगा उसका जड़त्व उतना अधिक होगा। यहाँ पर देखते हैं बी का जो द्रव्यमान चौंतीस के जी है तो बी का जड़त्व भी अधिक होगा। तो ऑप्शन नंबर हम लोग देखेंगे यहाँ पर बी में दिया है बी का जड़त्व ए के जड़त्व से अधिक होगा, बिल्कुल सही, क्योंकि बी का द्रव्यमान अधिक है। तो ऑप्शन नंबर बी मेरा सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा, न्यूटन के गति के किस नियम को जड़त्व का नियम भी कहा जाता है? तो हम लोग जानते हैं कि न्यूटन के प्रथम नियम को हम लोग गति का मतलब जड़त्व का नियम कहते हैं और इसे गैलीलियो का भी नियम कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर ये मेरा सही हो जाएगा, गति का प्रथम नियम। अगला क्वेश्चन की ओर हम लोग चलते हैं। दिया रॉकेट सिद्धांत, रॉकेट किसके सिद्धांत पर काम करता था? हम लोग जानते हैं रॉकेट जो है संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर काम करता है। तो ऑप्शन नंबर सी मेरा सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा, साठ के जी द्रव्यमान के किसी मनुष्य का भार चंद्रमा पर क्या होगा? हम लोग जानते हैं कि चंद्रमा पर जो होता है, चंद्रमा का जी, जिसको ग्रेविटी बोलते हैं, वो पृथ्वी ग्रेविटी का वन बाय सिक्स भाग है, ठीक है, यानी छः छठा भाग है, यानी बहुत कम हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अगर इसको छः से जो भी हमारा होगा, यहाँ पर भाग होगा पृथ्वी का, उसको छः से भागा देंगे तो हमारा चंद्रमा पर वो भार होगा। यानी यहाँ पर साठ के जी दिया है तो यहाँ छः से इसको भागा दे देना है, छः से भागा देंगे तो कितना बचेगा, दस, यानी दस के जी होगा मेरा कहाँ पर, चंद्रमा पर। अगर यहीं पर द्रव्यमान की बात होता तो द्रव्यमान दोनों जगह सेम होता, जितना द्रव्यमान पृथ्वी में है उतना ही द्रव्यमान आपको चंद्रमा में होगा। द्रव्यमान पर ग्रेविटी का कोई काम नहीं है, ठीक है, ओनली भार पर काम करता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर 600 केजी होता अगर पृथ्वी पर भार किसी मनुष्य का, तो यहाँ पर चंद्रमा पर कितना हो जाता, साठ के जी, मतलब सौ के जी हो जाता। छः से हम लोग भागा देते क्योंकि ग्रेविटी जो होता है वन बाय सिक्स भाग होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर दस की ओर चलेंगे। यदि दो वस्तुओं के बीच की दूरी को आधा कर दिया जाए तो उनके बीच का गुरुत्वाकर्षण बल किस प्रकार बदलेगा? यानी दो वस्तु दिया है तो हम लोग गुरुत्वाकर्षण का एक फार्मूला जानते हैं, जो बल बराबर क्या होता है, F equal to G into M one into M two बट्टे दोनों जो वस्तु के बीच की दूरी होता है आर स्क्वायर, ठीक है ना, ये होता है फार्मूला, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बचा है, दो वस्तुओं का द्रव्यमान ये दोनों है, तो दो वस्तुओं के बीच की दूरी को आधा यानी इसको हाफ कर दिया जा रहा है, ठीक है। तो उसके बीच का गुरुत्वाकर्षण बल क्या होगा, ये तो मेन हो गया मेरा। अब देखिएगा यहाँ पर अगर हाफ कर देंगे ये ती स्क्वायर है, ती भी स्क्वायर हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, एक बट्टा चार होगा, हैं। तो चार जो बट्टा में ऊपर जाएगा क्या हो जाएगा, गुना में हो जाएगा, ठीक है। तो गुना में हो जाने पर क्या होगा, ये चार गुना हो जाएगा, सीधी सी बात है। तो चार गुना ये बढ़ जाएगा, जितना दूरी कम होगा उतना उसका जो गुरुत्वाकर्षण बल है बढ़ता जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है, ध्वनि किस माध्यम में गमन करती है। हम लोग जानते हैं कि ध्वनि को गमन करने के लिए किसी माध्यम की जरूरत पड़ती है। वो ठोस, द्रव, गैस तीनों माध्यमों में, में जा सकता है, लेकिन अगर वो निर्वात में नहीं जा सकता, तो option number A B C यानी तीनों हो जाएगा, उपरोक्त सभी चाहिए। यहीं पर प्रकाश की बात होती है तो प्रकाश जो है तीनों माध्यम वो निर्वात में सबसे अधिक जाता था, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन हमारा है, वायु में ध्वनि तरंग निम्न में से किसका उदाहरण है। तो ध्वनि तरंग हम लोग जानते हैं कि वो अनुदैर्ध्य तरंग होता है, तो ऑप्शन नंबर ये मेरा सही आंसर हो। यहाँ पर प्रकाश तरंग की बात होती तो वो क्या हो जाता है, वो अनुप्रस्थ तरंग हो जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा है, मानव श्रवण की श्रेय प्रास की ऊपरी आवृत्ति क्या सीमा लगभग क्या होती है। यानी मानव द्वारा जो सुना जाता है सबसे हायर फ्रीक्वेंसी का प्रयास क्या होता है। हम लोग जानते हैं कि मानव जो है 20 हर्ज से 20 किलो हर्ज तक सुन सकता है। तो ये जो 20 किलो हर्ज होगा वही आंसर हो जाता है। 20 kilo hertz option number A में दिया है तो वही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, दो विभिन्न पदार्थों के कणों को स्वतः मिलना क्या कहलाता है। तो हम लोग जानते हैं दो विभिन्न पदार्थों के स्वतः कणों को स्वतः मिलना हमारा विसरण कहलाता है, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर ए। ऊर्ध्वपातन उसको कहते हैं जो वस्तु ठोस अवस्था से डायरेक्ट गैसीय अवस्था में चला जाता है। संघनन उसको बोलते हैं जब संघनन का हम लोग परिभाषा जानते हैं कि जब बादल जो ऊपर में उड़ते रहते हैं वाष्पित होकर जो हमारा पृथ्वी से जल ऊपर जाता है वो जमा होकर जमा हो जाते हैं एक प्लस में, उसी को संघनन कहते हैं। और परासरण कहते हैं विलायक का कम सांद्रता के विलयन से अधिक सांद्रता के विलयन की ओर अर्धपारगम्य झिल्ली से होकर स्वतः प्रवाह हो जाना ही परासरण कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा है, बर्फ का गलनांक कितना होता है? तो बर्फ का गलनांक हम लोग जानते हैं जीरो डिग्री सेल्सियस होता है, ठीक है ना, सेल्सियस में। यहाँ पर पूछ रहा है जीरो डिग्री सेल्सियस यहाँ पर है नहीं, देखिएगा केल्विन में पूछ रहा है, केल्विन भी ऑप्शन दिया है। तो जीरो डिग्री सेल्सियस को ही हम लोग दो सौ तिहत्तर डिग्री केल्विन भी करते हैं, तो ऑप्शन नंबर इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। केल्विन में दो सौ तिहत्तर डिग्री होता है, ठीक है, और सेल्सियस में जीरो डिग्री। अगला क्या है, निम्नलिखित में किस से सबसे अधिक संपीड़ित किया जा सकता है, यानी किसको सबसे अधिक दबाया जा सकता है, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर दिया नमक, तेल, हाइड्रोजन गैस, जल। तो हम लोग जानते हैं कोई भी चीज़ को गैस को ही सबसे अधिक हम लोग कंप्रेसित कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ऑप्शन यहाँ पर गैस एक ही हाइड्रोजन गैस, तो ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में किस यौगिक, कौन सा एक यौगिक का उदाहरण है। यौगिक उसको हम बोलते हैं जब दो पदार्थ मिलकर एक तीसरे पदार्थ का निर्माण करता है उसको यौगिक कहते हैं। देखिए लोहा, लोहा में एक ही पदार्थ होता नहीं, इसका नहीं हो जाएगा। पीतल, पीतल में हम लोग जानते हैं तांबा और जिंक मिलकर पीतल बनाता, तो ऑप्शन नंबर बी मेरा सही आंसर होना चाहिए, ठीक है। यौगिक, सॉरी सॉरी यौगिक यहाँ पर तो खास नहीं रहता, यौगिक में ये होना चाहिए कि खास रेशियो में मिला हो, ठीक है ना, जैसे दो अनुपात एक, एक अनुपात तीन, ठीक है ना। तो पीतल में कोई ऐसा अनुपात होता नहीं, तो ये नहीं हो जाएगा। आगे देखते हैं जल, यहाँ पर जल देखिएगा एच टू ओ यानी हाइड्रोजन का दो अणु और ऑक्सीजन का एक अणु मिलकर बनता है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा जल। जल जो है एक यौगिक का उदाहरण है, लेकिन तांबा कॉपर तो एक पदार्थ धातु है, ये नहीं हो सकता। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पीतल किस धातु का मिश्रण है? अभी हम बताएं पीतल जो है कॉपर और जिंक का मिश्रण है, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही आंसर होगा, ठीक है ना। यहीं पर अगर पूछता कांसा किस चीज़ का है, तो यहाँ पर कॉपर तो सेम रहता है, लेकिन जिंक की जगह हो जाता टीन, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ये पीतल के लिए जिंक का टीन होगा। अगर आप लोग याद रखना चाहेंगे तो इसको हम लोग शॉर्टकट सूत्र रहता है पिताजी, ठीक है। पिताजी को याद रखिएगा तो हो जाएगा। पिता, पिताजी मतलब पी मतलब पीतल, किससे बनता है? तांबा और जिंक से। ता से तांबा, जी से जिंक। पिताजी याद रखिए, पीतल जो बनता है तांबा और जिंक से। तो ऑप्शन नंबर ये मेरा सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में कौन रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है? रासायनिक परिवर्तन उसको बोलते हैं जो चीज़ या टेम्परेचर या केमिकल रिएक्शन से एक जो अवस्था है वो दूसरे अवस्था में चेंज हो जाता है, दूसरे चीज़ों में चेंज हो जाता है, दूसरे पदार्थ में चेंज हो जाता है और दोबारा उसे पहले की जो कंडीशन है उसमें नहीं ला सकता, उसको हम लोग रासायनिक परिवर्तन कहलाता है। लेकिन भौतिक परिवर्तन में क्या होता है, उसको दोबारा हम जो पहले कंडीशन था उसमें ला सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखें जल का बर्फ में बदलना, तो ये हमारा भौतिक परिवर्तन है, क्योंकि जल को बर्फ में बदलेंगे फिर बर्फ को हम लोग ठंडा करेंगे तो फिर वो लोग गर्म करेंगे तो जल में हो जाएगा, तो ये नहीं हो जाएगा। हमको रासायनिक परि भोजन का पचना, ये बिल्कुल सही, भोजन का पचना, अगर भोजन हम लोग कुछ खाते हैं वो पच जाता है तो उसको हम लोग दोबारा फिर से भोजन में बदल नहीं सकते हैं, ठीक है ना। आगे देख लेते हैं ऑप्शन और भी सही आंसर होगा, लेकिन आगे भी देख लेते हैं। मोमबत्ती का पिघलना, मोमबत्ती का पिघलना भी आपका एक भौतिक कारण है, क्योंकि मोमबत्ती को फिर हम लोग जमा करके उसको बड़ा कर सकते हैं, ठीक है। लोहे के चूर्ण को बालू में मिलाना, ये भी हमारा एक भौतिक कारण है, उसको फिर से हम लोग छांट सकते हैं, तो ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सोडियम ऑक्साइड का सूत्र लिखिए। तो सोडियम एन ए ओ हो जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि सोडियम का भी दो आठ एक होता है, ठीक है ना। ऑक्सीजन का कितना हो जाता है, दो और छः, इसका एक और दो, एन टू। तो यहाँ पर देखिएगा सोडियम का जो संयोजकता होता है एक होता है और ऑक्सीजन का दो, ठीक है, दो होता है, एक मिनट, तो दो होता है ऑक्सीजन का। तो जब भी इसको फार्मूला लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन का यहाँ पर एक अणु के लिए इसके यहाँ पर क्या हो जाएगा, नाइट्रोजन का यहाँ पर दो अणु होना चाहिए, ठीक है। तो क्या हो जाएगा एन टू ओ, ठीक है ना, इसका दो अणु इसमें आ जाएगा और इसका एक दूसरे में क्रॉस हो जाता है। आप लोग पढ़े होंगे कि एक दूसरे में क्रॉस होता है, इसका जो संयोजकता नाइट्रोजन में चला जाएगा, इसका संयोजकता इसमें आ जाएगा। तो देखिए नाइट्रोजन का दो हो जाएगा और ऑक्सीजन का एक, तो बी नंबर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है, छत्तीस ग्राम जल में कितने मोल मौजूद है। हम लोग जानते हैं कि एक मोल में जो एच के हाइड्रोजन लिखे गए एच, जल लिखे गए एच टू, एक मिनट, तो जल का होता है क्वेश्चन नंबर मेरा इक्कीस है, तो जल का हम लोग क्या लिखते हैं, एच टू ओ लिखते हैं। तो एच टू ओ में क्या होता है, हाइड्रोजन का द्रव्यमान संख्या एक होता है, एक गुना दो प्लस ऑक्सीजन का एक अणु है तो सोलह, सोलह और दो मिला कितना हो जाता है, टोटल अठारह अणु हो जाता है, ठीक है ना। तो एक मोल में हमारा अठारह अणु, अठारह जो क्या होता है, अठारह ग्राम द्रव्यमान होता है, ठीक है, अठारह ग्राम द्रव्यमान। तो यहाँ पर कितना दिया है, छत्तीस ग्राम, तो अठारह छत्तीस को अठारह से भागा दे देंगे तो कितना हो जाएगा, यानी दो, दो मोल। यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी मेरा सही आंसर हो, दो मोल यहाँ पर है छत्तीस ग्राम जल में। अगला क्वेश्चन है, सी टू एच टू का द्रव्यमान संख्या क्या है। सी टू यानी कार्बन का दो है, तो कार्बन का द्रव्यमान संख्या कितना होता है, बारह, तो बारह गुना दो हो जाएगा यानी चौबीस, ठीक है। और एच टू हाइड्रोजन का द्रव्यमान संख्या तो यहाँ पर दो मोल, तो, तो दो हो गया, चौबीस और दो छब्बीस, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? तो इलेक्ट्रॉन की खोज जो है जे जे थॉम्सन ने की, तो ऑप्शन नंबर बी। इसका एक याद रखने का सही आंसर है ईटा पर नाच। ईटा, ईटा मतलब इलेक्ट्रॉन को थॉम्सन से किया, पर मतलब प्रोटॉन को खोज किया रदरफोर्ड ने, और नाच मतलब न्यूट्रॉन को चैडविक ने खोज किया। ये सारी चीज़ याद रखिए, ईटा पर नाच मतलब तीनों आपको याद रह जाएगा, ठीक है। ये सूत्र है याद रखने का। अगला क्वेश्चन हमारा है, एक तत्व में ग्यारह इलेक्ट्रॉन है तथा बारह न्यूट्रॉन है तो उस तत्व का परमाणु संख्या क्या होगा? तो हम लोग जानते हैं कि जो परमाणु संख्या होता है वो इलेक्ट्रॉन के बराबर होता है, जितना इलेक्ट्रॉन होगा उतना ही परमाणु संख्या होगा, ठीक है। यानी जितना इलेक्ट्रॉन होगा उतना ही प्रोटॉन होगा, ठीक है यार, उसी को हम लोग परमाणु संख्या, तो ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसी तत्व में समान समस्थानिक में निम्नलिखित में से कौन सा परमाणु का समान नहीं होंगे? यानी समस्थानिक में क्या होता है, उसमें परमाणु संख्या समान रहता है लेकिन द्रव्यमान संख्या भिन्न भिन्न रहता है। तो क्या होना चाहिए, हम लोग द्रव्यमान संख्या जानते हैं कि प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन के जोड़ को हम लोग द्रव्यमान संख्या कहते हैं। और द्रव्यमान संख्या भिन्न भिन्न कब होगा, जब परमाणु संख्या समान होगा। तो परमाणु संख्या समान होगा तो न्यूट्रॉन अलग अलग होना चाहिए, तभी द्रव्यमान संख्या अलग होगा ना। तो ऑप्शन नंबर सी, जब न्यूट्रॉन अलग अलग होगा तभी परमाणु संख्या समान होगा। तो ऑप्शन नंबर सी आंसर। समस्थानिक में जो परमाणु न्यूट्रॉन की संख्या होता है अलग अलग होता है, लेकिन इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन जो होते हैं समान होते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में से कौन एक कोशिक जीव का उदाहरण है? तो अमीबा जो हम लोग जानेंगे एक कोशिका जीव का उदाहरण, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन हमारा है, लाइसोसोम का निर्माण कौन करता है? हम लोग जानते हैं लाइसोसोम का निर्माण जो है गोल्जी उपकरण करता है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन हमारा है, कोशिका झिल्ली के आर पर पदार्थों का आना जाना किस प्रक्रिया के द्वारा होता है? तो हम लोग जानते हैं कोशिका झिल्ली के आर पर पदार्थों का आना जाना ही विसरण कहलाता है। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, पौधे के शीर्ष पर कौन सा ऊतक पाया जाता है? तो पौधे के शीर्ष में हम लोग जानते हैं कि विभज्योतक ऊतक पाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है, रक्त के तरल आधात्री भाग को क्या कहते हैं? रक्त के तरल आधात्री भाग को हम लोग प्लाज्मा कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा, श्वेत क्रांति किससे संबंधित है? श्वेत क्रांति हम लोग जानते हैं दूध उत्पादन से संबंधित है, जिसको हम लोग वर्गीज कुरियन ने इस पर क्या बोलते हैं, Practical करके इसमें एक क्रांति लाया था। इसको जनक वर्गीज कुरियन को बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन एक रबी फसल है? रबी फसल हम लोग जानते हैं वैसे फसल जो अक्टूबर नवंबर में बोया जाता था, गर्मी आने से पहले उसको काट लिया जाता था। ऑप्शन नंबर क्या है? चना। चना देखिए ठंडा के दिन में बोया जाएगा, फिर गर्मी आते आते उसको काट लिया जाता है। ऑप्शन नंबर बी। और जो खरीफ उसको बोलते हैं जो मई जून में लगाया जाता है लेकिन अक्टूबर नवंबर में काटा जाता है, जैसे धान, मक्का, अरहर, ठीक है ना, ये खरीफ फसल हो गई। और जायद फसल उसको बोलते हैं जो गर्मियों में लगाया जाता है और गर्मियों में काट लिया जाता है। जैसे हमारे यहाँ तरबूजा हो गया, ककड़ी हो गया, इस तरह की जो चीज़ है वो जायद फसल में कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन की ओर हम लोग चलेंगे। जीवों का वर्गीकरण का सर्वाधिक मूलभूत लक्षण क्या होते हैं? तो जीवों का वर्गीकरण का सबसे मूलभूत लक्षण हम लोग जानते हैं कोशिकीय संरचना होता है। कोशिकीय संरचना जो है किसी दूसरे जीव से नहीं मिलता है, ठीक है, वो सब जीवों को अलग अलग। तो ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है, पादप वर्ग का उभयचर किसे कहते हैं? तो पादप वर्ग का उभयचर हम लोग ब्रायोफाइट को कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी। ब्रायोफाइट को इसलिए कहता है क्योंकि वे मिट्टी में रहते हैं लेकिन यौन प्रजनन के लिए वो उन्हें पानी की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है ना, यानी पानी और क्या बोलते हैं मिट्टी दोनों में रह सकता है, ठीक है। थैलोफाइट उसको बोलते हैं जिसका शरीर विभिन्न भागों तथा अंगों में वर्गीकृत नहीं होता है, यानी एक ही जैसा रहता है, ठीक है, जैसे शैवाल। तो ऑप्शन नंबर मेरा बी होगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, ब्लू व्हेल निम्नलिखित में से किस वर्ग से संबंधित है? तो ब्लू व्हेल हम लोग जानते हैं वो स्तन बच्चे को जन्म देता है और बच्चों को दूध पिलाता है, ठीक है, तो स्तनपायी हो जाएगा, ठीक है ना, या मानव की तरह उसको होता है, अंडे नहीं देता है, ठीक है ना। बाकी अदर मछलियाँ आपको अंडे देते हैं लेकिन जो ब्लू व्हेल है वो बच्चे को डायरेक्ट जन्म देता है। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, वैश्विक उष्मन के लिए कौन सा गैस उत्तरदायी है? यानी जो पृथ्वी में जो ऊष्मा बढ़ रहा है, मतलब हीट बढ़ रहा है, उसके लिए कौन सा गैस उत्तरदायी है? हम लोग जानते हैं जो कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है उसके कारण हमारा गैस पृथ्वी का जो है टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है। तो ऑप्शन नंबर ए मेरा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा है, जल प्रदूषण से निम्नलिखित कौन सा प्रभावित नहीं होता है? जल में तापमान में परिवर्तन होता है, जल प्रदूषण होगा, जल में तापमान में परिवर्तन होगा जिसमें वो कारण वहाँ पर ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाएगा। हैजा फैल सकता है, जल प्रदूषण होगा तो हैजा फैल सकता है। जल में ऑक्सीजन की कमी हो सकता है, हाँ जल प्रदूषण जल ऑक्सीजन की कमी हो सकता है। लेकिन फेफड़े संबंधी रोग, फेफड़े संबंधी रोग जो होता है हमारा वो वायु के कारण होता है। हवा जिस तरह आप सांस ले रहे हैं उसके कारण फेफड़े संबंधी रोग होता है। ऑप्शन नंबर डी होगा, क्योंकि जल प्रदूषण से फेफड़ा संबंधी रोग नहीं होता है। अगला क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में कौन असंक्रामक रोग है? असंक्रामक मतलब फैलने, एक आदमी से दूसरे आदमी तक फैलने वाला रोग, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर दिया खांसी जुकाम, तो ये हमारा नहीं है, ये ये खांसी जुकाम जो होता है, सॉरी सॉरी असंक्रामक पूछा है। असंक्रामक खांसी जुकाम जुकाम देखिए अगर आपको एक आदमी को हुआ है तो अगल बगल वो फैल सकता है, तो ऑप्शन नंबर ये नहीं होगा। देखिए रंतोंधी, रंतोंधी जो जन्मजात रोग है, ये फैलता नहीं किसी से, ठीक है ना। और हैजा भी देखिए पानी के जरिए एक आदमी से दूसरे आदमी में फैल जाता है, ठीक है ना। कालाजार भी उसी तरह फैल जाता है, तो ऑप्शन नंबर बी रंतोंधी सही आंसर हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन दीर्घकालीन लोग लोग के उदाहरण है? रोग के उदाहरण, यहाँ पर गलती हुई यार, लोग रोग के उदाहरण होगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर देखिए खांसी जुकाम, देखिए खांसी जुकाम कुछ दिनों के लिए होता है, तुरंत छूट जाता है, तो ये नहीं होगा। हैजा, हैजा भी कुछ समय के लिए होता है, उसके बाद ट्रीटमेंट तुरंत ही छूट जाता है। टीबी, टीबी थोड़ा सा देर तक चलता है, लॉन्ग टाइम तक इसका इलाज है, ये भी होना चाहिए ऑप्शन नंबर। और मधुमेह, मधुमेह भी ऐसे लॉन्ग टाइम के लिए बीमारी थी, ऑप्शन नंबर सी और डी दोनों होना चाहिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, जीवाणु निम्नलिखित में कौन से वर्ग में आते हैं? तो जीवाणु जो हमारा मोनेरा वर्ग में आता है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। इस तरह हम लोगों ने देखे चालीस क्वेश्चन इसमें देखें। आप लोग जो इसमें ऑप्शन में और जैसे प्रोटिस्टा, प्लांटी, फंजाई, ये सब भी याद कर लीजिएगा, ताकि क्वेश्चन जो है खाली मोनेरा का नहीं पूछेगा, ये सब का भी पूछ सकता है, ठीक है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें, और जो धन्यवाद।